हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी और कैसी चल रही है आप लोगों की तैयारियां। तो हमेशा की तरह 10 मिनट का समय आपके पास और 10 मिनट में टॉप इक्यावन क्वेश्चंस के आपको आंसर देने हैं। तो जो भी आपका स्कोर रही कमेंट करके बता देना। और ये टेस्ट नंबर 17 है, पहले वाले नहीं देखें तो पहले लिस्ट में मिल जाएंगे। लाइक शेयर जरूर कर देना क्योंकि हमारा टारगेट है एग्जाम से पहले पहले ऐसे ही रिवीजन के लिए 100 टेस्ट करने का। पीडीएफ अगर लेना चाहते हैं इस टेस्ट की और बाकी सभी की तो टेलीग्राम पर मिलेगी, नाम सर्च करना Prahlad Saran सर के नाम से। ऑलमोस्ट rajasthan gk की 3000 से भी ज़्यादा टेस्ट सीरीज है, तो वो भी वहाँ पर आप देख सकते हैं। चलिए स्कोर बता देना लास्ट में कितने क्वेश्चन सही किए हैं। पहला है कि घोड़े की नाल जैसी सुरंग राजस्थान के किस जिले की आती है? तो घोड़े की नाल जैसी सुरंग वाला जिला कौन सा है? नाल जैसी सुरंग बतानी है आपको, तो ये अलवर वाला जिला आ जाता है। घोड़े की नाल जैसी आकृति चित्तौड़ की आपको याद ही होगी, ठीक है। तो जैसे सुरंग दो टाइप के क्वेश्चन है ये, ठीक है। तो वैसे चित्तौड़गढ़ वाला होता है, राइट आंसर आपका 1 नंबर। अगला है कि सुराणा और दुगड़ जाति की कुलदेवी माँ सुसवाणी का धाम कहाँ पे है? तो माँ सुसवाणी का धाम बना हुआ है बीकानेर जिले में। और ये भी याद रखिए कि माँ सुसवाणी है वो किसकी कुलदेवी है? सुराणा जाति की और दुगड़ जाति की कुलदेवी आती है। अगला है कि बीजासना माता का मंदिर है बूंदी जिले में है, लेकिन बूंदी में कहाँ पर है? बूंदी में बना हुआ है इंदरगढ़ में। तो राइट आंसर आपका 1 नंबर। अगला है कि विनोता की बावड़ी राजस्थान के कौन से जिले में आती है? तो विनोता की बावड़ी है राजस्थान के चित्तौड़गढ़ जिले में, तो राइट आंसर आपका बी है। सवाई रामसी सेकंड ने किस अंग्रेजी शहजादे के आगमन पर जयपुर को गुलाबी रंग से रंगवाया था? एक तो कि जयपुर को गुलाबी रंग से किसने रंगवाया था? सवाई रामसी सेकंड ने, और किसके आगमन पर? प्रिंस अल्बर्ट एडवर्ड के आगमन पर, डी आपका सही। और उदयपुर जिले में स्थित किस पुरातात्विक स्थल के उत्खनन से 11 कमरों युक्त एक विशाल भवन मिला था? 11 कमरों का मकान यानी दुर्गनुमा भवन जो मिला था, ये में बालाथल सभ्यता से, और बालाथल सभ्यता है उदयपुर जिले में। किस संग्रहालय में 4000 वर्ष पुरानी सभ्यता का प्रदर्शन किया गया? 4000 पुरानी सभ्यता आहड़ संग्रहालय में, क्योंकि आहड़ सभ्यता है उदयपुर जिले में, जो आयड़ नदी बेड़स नदी के किनारे थी, ग्रामीण सभ्यता ताम्रवर्ती नगरी जिसे हम कहते हैं। कालीबंगा सभ्यता वो किस नदी के समीप विकसित हुई थी? कालीबंगा सभ्यता है वो सरस्वती नदी, जिसे हम वर्तमान में घग्गर नदी के नाम से जानते हैं, और ये हनुमानगढ़ जिले में है कालीबंगा सभ्यता। अमलानंद घोष ने इसकी खोज की थी। अगला है कि किस संत को दर्जी समुदाय अपना आराध्य देव मानता है? तो संत पीपाजी को। संत पीपाजी का जन्म हुआ था गागरोन दुर्ग में। गागरोन दुर्ग है नागौर में, जहां पर उनकी छतरी भी बनी हुई है, और इनकी गुफा जो बनी हुई है वो टोडा टोंक में है, और इनका जो मंदिर बना हुआ है वो समदड़ी में है। समदड़ी आता है बाड़मेर में। अगला कि चैत्र माह में केला देवी का मेला कहाँ पर पड़ता है? केला देवी का मेला पड़ता है करौली जिले में, जो कि करौली की यादवों की कुलदेवी है। नवरात्रों के टाइम पर 2 बार मेले का आयोजन किया जाता है, लांगुरिया नृत्य भी होता है। राजस्थान में सबसे पहले 1833 में किस राज्य में कन्यावध को अवैध ठहराया गया था? कन्यावध को गैरकानूनी सबसे पहले ठहराया गया था कोटा रियासत में, और कोटा के बाद में बूंदी में।
अगला कि राज्य में विवाह के अवसर पर लकड़ी वालों से, सॉरी, लड़की वालों से त्याग लेने की कुप्रथा समाप्त करने का प्रयास किस रियासत में हुआ था? तो त्याग प्रथा सबसे ज़्यादा मारवाड़ में थी और प्रयास भी वहीं पर किया गया था, तो जोधपुर डी आपका सही। विधवा पुनर्विवाह अधिनियम है वो पारित करने वाले गवर्नर जनरल कौन थे? ये हुआ था ईश्वर चंद्र विद्यासागर जी के प्रयासों से और अधिनियम बना था अठारह सौ छप्पन में। अठारह सौ छप्पन में लॉर्ड डलहौजी थे उस समय, तो बी आपका सही है। अगला है कि गरासिया जनजाति में प्रचलित किस विवाह के अंतर्गत ब्राह्मण की अनुपस्थिति में नाममात्र के फेरे लेकर विवाह परंपरा संपन्न की जाती है? तो नाममात्र के फेरे होते हैं पहरावना विवाह में। पहरावना विवाह होता है गरासिया जनजाति, और गरासिया जनजाति सिरोही में ज़्यादा रहती है। आदिवासी लोगों में प्रचलित लीला मोरिया संस्कार का संबंध किससे? लीला मोरिया संस्कार है विवाह से संबंधित। और आदिवासियों के द्वारा किए जाने वाला मृत्यु भोज क्या कहलाता है? तो मृत्यु भोज कहते हैं लोकाई या कांदिया, और सामान्य वर्ग में ये कहलाता है मोसर। और अगर जीवित व्यक्ति का करते हैं तो उसे कह देते हैं जोसर। तीनों शब्द याद रखिए। विवाह के समय वधू के लिए वर पक्ष के द्वारा जो आभूषण ले जाए जाते हैं उस प्रथा को क्या कहते हैं? तो बरी पड़ला कहलाती है, डी आपका सही। और कौन सा वस्त्र है वो पुरुषों का नहीं है इनमें से? तो पटका भी है, बागा भी है, आत्मसुख भी है, तिलका नहीं है। तिलका एक्चुअल में मुस्लिम समाज की महिलाओं का एक पहनावा है। अगला है कि कौन सा वस्त्र इनमें से ऊनी वस्त्र है? तो दूसरों भी है, दाबल भी है, दुमाड़ो भी है, तीनों ही ऊनी वस्त्र है, डी आपका सही। अगला है कि थुंडी नामक एक आभूषण है वो महिलाओं के द्वारा पहना जाता है, लेकिन शरीर के किस अंग में? तो किस अंग में पहना जाता है? सिर के एक आभूषण का नाम है। और राजस्थान का कौन सा पहाड़ी क्षेत्र है वो जनजाति बाहुल्य है? तो राजस्थान का दक्षिणी और दक्षिणी पूर्वी क्षेत्र है वो जनजाति बाहुल्य एरिया है, वहीं पर जनजाति सबसे ज़्यादा निवास करती है। और भीलों में भगत पंथ का प्रारंभ किसने किया था? भगत पंथ चलाया था गुरु गोविंद गिरी के द्वारा। इन्होंने एक सभा की स्थापना की थी संप सभा सिरोही में अठारह सौ तिरासी में। और संप सभा के जो अनुयायी थे वो कहलाए थे भगत, और भगत से ये भगत आंदोलन हुआ था जो कि मानगढ़ की पहाड़ी बांसवाड़ा में आपको याद होगा, जलियांवाला बाग हत्याकांड जिसे हम कहते हैं। अगला है कि मीना का अर्थ क्या होता है? मीना का अर्थ है मीन, मत्स्य, मछली, यानी राइट आंसर आपका एक नंबर। अगला है गरासिया जनजाति में व्यक्ति की मृत्यु पर उस पर एक स्मारक बनाया जाता है, उस स्मारक को क्या कहते हैं? स्मारक को हुर्रे कहा जाता है, यानी एक आपका सही। और बीजा और माला किस जाति का वर्ग है? बीजा और माला सांसी जनजाति की उपजातियां हैं। सांसी जनजाति सहसमल से मानी जाती है जो सबसे ज़्यादा भरतपुर में निवास करती है। और एक रस्म होती है कुकड़ी रस्म, इसमें क्या होता है कि विवाह से पहले लड़की को अपनी पवित्रता की परीक्षा देनी होती है और इनमें विवाद का निपटारा है वो हरिजन के द्वारा किया जाता है। और एक और क्वेश्चन कि किस जनजाति में नारियल की गिरी देकर रिश्ता तय किया जाता है? तो सांसी जनजाति में होता है और लड़की की जाति भी चेंज नहीं होती विवाह के टाइम बाद में। अगला कि डामोर जनजाति में गांव की सबसे छोटी इकाई क्या कहलाती है? फला कहलाती है। और कामायचा है वो किस प्रकार का एक लोकवाद्य है?
तो कमायचा एक तत्वाद्य है, तत्वाद्य जिनमें तार लगे होते हैं, तारों से स्वर की उत्पत्ति होती है। अगला कि जहूर खां मेवाती, उमर फारूक मेवाती का संबंध किस वाद्य यंत्र से है? तो भपंग वाद्य यंत्र से है, एक आपका सही। अगला कि राजस्थान में तुरा कलंगी लोकनाट्य का प्रचलन है वो कहाँ पर है? तुरा कलंगी लोकनाट्य है चित्तौड़गढ़ का प्रसिद्ध, यानी सी आपका सही आंसर। चलिए राजस्थान में सबसे अधिक नौटंकियां कहाँ पर होती है? राजस्थान में नौटंकी कहाँ की प्रसिद्ध है? नौटंकी राजस्थान में सबसे ज़्यादा कहाँ की, किस क्षेत्र की प्रसिद्ध आती है? भरतपुर वाले क्षेत्र की, जहाँ का बम नृत्य भी प्रसिद्ध है, बी आपका सही। अगले कि कठपुतली या नृत्य किस जाति के द्वारा किया जाता है? देखो कठपुतली नृत्य वैसे तो प्रसिद्ध है मेवाड़ का, एक लोकनाट्य है, और नट जाति की महिलाएं जो है इसमें दक्ष मानी जाती हैं। आप बताएंगे कठपुतली है वो किस वृक्ष से बनाई जाती है? ठीक है, किस वृक्ष से बनाई जाती है, कमेंट कर दो फटाफट। और अगला क्वेश्चन कि बीकानेर में अग्नि नृत्य, बीकानेर में अग्नि नृत्य किस संप्रदाय से किया जाता है? अग्नि नृत्य होता है कतरियासर में, कतरियासर बीकानेर में किया जाता है। और ये जसनाती संप्रदाय के लोगों के द्वारा जसनाती संप्रदाय चलाया था जसनाथ जी ने, जिसमें 36 नियम है, बी आपका सही। लूर कब गाया जाता है? देखो लूर एक तो है नृत्य, लूर नृत्य जो है वो है गरासिया जनजाति की महिलाओं के द्वारा किया जाता है। और एक लूर गीत है जो होली और गणगौर के अवसर पर होता है, डी आपका सही। सुवटिया लोकगीत का संबंध किससे? सुवटिया लोकगीत है भीलों में होता है और भील महिलाओं के द्वारा गाए जाते हैं, तो राइट आंसर आपका बी इसका सही है। अगला कि राजस्थान का राज्य वाद्य बता दीजिए कि राजस्थान का राज्य वाद्य इनमें से कौन सा आता है? तो राज्य वाद्य है वो है अलगोजा, ठीक है अलगोजा, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका, एक नंबर इसका सही आंसर है। ओके, अगला है कि निमाड़ी और रागड़ी किस बोली की उपबोली आती है? निमाड़ी और रागड़ी जो है ये किस बोली की उपबोलियों में आती है? तो मालवी बोली की। मालवी बोली बोली जाती है राजस्थान के प्रतापगढ़ में, झालावाड़ में और राजस्थान के कोटा क्षेत्र में बोली जाती है। आप बताएंगे कि इनमें से दक्षिणी राजस्थानी किसे कहा जाता है, कमेंट कर दीजिए। पूर्वी राजस्थान के मध्य पूर्वी भाग की प्रधान बोली कौन सी? ढूंढाड़ी बोली, जो ढूंढाड़ क्षेत्र में यानी जयपुर और उसके आसपास के भूभाग में बोलते हैं। और इनमें से कौन सा ग्रंथ पिंगल में रचित ग्रंथ है? तो पृथ्वीराज रासो। पृथ्वीराज रासो की रचना की थी चंद्रबरदाई के द्वारा की गई थी, जो पृथ्वीराज चौहान तृतीय के दरबारी कवि थे। अगला है कि उद्बोधन सूरी के द्वारा 8वीं सदी में रचित कुवलयमाला ग्रंथ में कितनी देसी भाषाओं का उल्लेख था? कुवलयमाला भाषा ग्रंथ संस्कृत भाषा का उद्बोधन सूरी का टोटल 18 देसी भाषाओं का उल्लेख है और इन्हीं में मरु भाषा का भी उल्लेख है। मरु भाषा का सबसे प्राचीन उल्लेख इसी ग्रंथ में देखने को मिलता है। किस वंश या व्यक्ति विशेष की उपलब्धि, किसी वंश या व्यक्ति विशेष की उपलब्धियां या घटना का प्रकाश डालने के लिए कौन सा ग्रंथ, कौन सी कृतियां लिखी जाती है, उसे प्रकाश कहते हैं। जैसे पाबू प्रकाश ग्रंथ है, एक आपका सही। अगला कि वीर सतसई की रचना किसने की थी? सूर्यमल मिश्र ने की थी और ये बूंदी में राम सिंह के दरबारी कवि थे। बूंदी के एक शासक हैं राम सिंह, जो अठारह सौ इक्यावन की क्रांति के टाइम पर भी थे, तो राइट आंसर का एक। और महाराणा कुंभा के द्वारा रचित ग्रंथ संगीत राज कितने कोषों में? संगीत राज 5 कोषों में विभक्त है, राइट आंसर आपका एक है।
अगला है कि किस प्रतिहार शासक के दरबार में प्रसिद्ध कवि राजशेखर जी थे? तो राजशेखर जी किसके दरबार में थे? महिपाल और महेंद्रपाल के दरबार में थे। राइट आंसर आपका एक। और अगला है कि रविंद्र रंगमंच कहाँ पर है? ये रामसिंह के टाइम का है और जयपुर में है। एक आपका सही, रामसिंह के टाइम पर इसकी स्थापना हुई थी। नेक्स्ट है कि बोरुंदा ग्राम निम्न में से कौन सा संस्थान स्थापित किया गया था? बोरुंदा में कौन सा है? रूपायन संस्थान है बोरुंदा में, जो कि आती है राजस्थान के जोधपुर जिले में। तो राइट आंसर आपका एक है। और स्वरमंगला पत्रिका का प्रकाशन किसके द्वारा किया जाता है? राजस्थान संस्कृत अकादमी के द्वारा किया जाता है। राइट आंसर आपका बी। और राजस्थानी चित्रकला शैली का प्रमुख केंद्र कौन सा रहा है? तो मेवाड़, क्योंकि मेवाड़ से इसकी शुरुआत मानी जाती है। एक आपका सही। कौन सा चित्रकला शैली जोधपुर शैली से सर्वाधिक प्रभावित है? तो देवगढ़ चित्रशैली। देवगढ़ चित्रशैली प्रतापगढ़ में, जिसको प्रकाश में लाने का श्रेय जाता है डॉक्टर श्रीधर अंधारे को जाता है। ठीक है, ये किस स्कूल का हिस्सा है वो कमेंट आप कर दो। और स्वतंत्रता के समय जैसलमेर के शासक कौन रहे थे? तो जैसलमेर के शासक थे जुहार सिंह जी, जो कि अंतिम शासक आते हैं और इन्हीं के टाइम पर सागरमल गोपा वाली घटना घटित हुई थी। ठीक है, ओके, तो ये थे टॉप बावन क्वेश्चन और बावन में से आपका स्कोर क्या है कमेंट करके बताओ। ऐसे ही सौ टेस्ट का हमारा टारगेट है तो लाइक शेयर जरूर कर दीजिएगा। ऐसा ही एक सुपर फास्ट टेस्ट हमारा वीडियो को होता है डेली, वो भी देख सकते हैं। और रात को डेली आठ बजे हमारा टॉपिक वाइज लाइव टेस्ट होता है, यानी रोजाना किसी एक टॉपिक पर सौ क्वेश्चन का टेस्ट करते हैं। पीडीएफ लेना चाहते हैं तो टेलीग्राम पर, जिसका लिंक है Prahlad Saran सर के नाम से, और ये इंस्टाग्राम का लिंक है तो वहाँ पर भी ज्वाइन कर सकते हैं, और फेसबुक पेज है वहाँ पर भी ज्वाइन कर लीजिए। तो फटाफट एक बार लाइक शेयर कर दीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, बहुत बहुत धन्यवाद।